आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे खूबसूरत लकी प्लांट जेड प्लांट के बारे में। और जेड प्लांट बहुत ही जितना दिखने में खूबसूरत होता है, उससे ज़्यादा ये लकी प्लांट होता है। और जितना घना, जितना बढ़ेगा, जितना हरियाली ये पौधा आपके घर में ले, लिए रहेगा, उतने ही आपके घर में धन धान्य की वृद्धि होगी। अपने घर के नॉर्थ कॉर्नर में आप इस प्लांट को लगाएँ तो आप देखेंगे कि आपके घर के अंदर खुशहाली खुशहाली रहेगी। और बहुत ही अच्छा ये प्लांट होता है फ्रेंड। इस प्लांट को जो है फेंसुई के अनुसार भी इस प्लांट को लकी प्लांट माना गया है। तो इस प्लांट को लगाना बिल्कुल ना भूलें अपने घर में। सबसे बड़ी बात है ये प्लांट जो है इंडोर और आउटडोर कहीं पर भी चल जाता है। तो आपको ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि यार यहाँ पर धूप नहीं है या यहाँ पर धूप ज़्यादा है तो मेरे प्लांट कैसे सर्वाइव करेगा। ये प्लांट आपका हर सिचुएशन में सर्वाइव करेगा। बहुत ही अच्छा ये प्लांट होता है और बहुत जल्दी जो है देखिए मैंने कई सारे प्लांट की टोपियारी बनाई है। तो आप बताइएगा कि आपको कैसी लग रही है और कौन सी टोपियारी आपको ज़्यादा अच्छी लगी। तो ये प्लांट बहुत इजी टू ग्रोइंग होता है, इजी टू मेंटेन होता है। आप आराम से ये प्लांट उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है फ्रेंड जो लोग की इस प्लांट गार्डनिंग तो करना चाहते हैं लेकिन प्लांट के साथ बहुत ज़्यादा पेन नहीं ले सकते हैं, तो उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है ये प्लांट। बहुत ही इजी टू मेंटेन है, तो कोई भी इस प्लांट को अपने घर में लगा सकता है। और आज मैं आपके साथ ऐसे fertilizer साझा करूँगी जिससे ये प्लांट और जल्दी ग्रो करेगा और हरा भरा रहेगा। तो मैं अपनी जो है लोकल नर्सरी से, लोकल एग्जीबिशन से, जो हमारे शहर की एग्जीबिशन थी, उससे मैं इसको बहुत छोटी सी कटिंग, इसकी एक इंच की कटिंग मैं फिफ्टी रुपीज़ की लेकर के आई थी और बस उस छोटी सी कटिंग को मैंने पनपाया और आज जो है मेरे पास इतने सारे इसके ढेरों प्लांट बन चुके हैं। तो आप देखिए ये कुछ कुछ मैं जो उनको टोपियारी देने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये एक बुद्धा जी पे मैंने बनाई है, बुद्धा जी का मेरा प्लांटर था, तो इस पर मैंने कुछ ऐसा इसको कुछ एक राउंड सा शेप देने की कोशिश करी है और देखते हैं, क्योंकि अभी मैंने टोपियारी बनानी मैंने अभी स्टार्ट करी है तो ज़्यादा मुझे नॉलेज नहीं है, लेकिन धीरे-धीरे देखते हैं जैसे जैसे मेरे ये प्लांट ग्रो होते जाएंगे वैसे वैसे मुझे और अच्छा लगता है। ये मैं एक बर्ड का रूप इसको देना चाह रही हूँ, तो देखते हैं ये क्या बन पाता है और आपके साथ आगे भी वीडियो ज़रूर साझा करूँगी। तो अगर आपको कुछ नॉलेज है टोपियारी के बारे में तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि मैं कौन से प्लांट से कौन सी टोपियारी बनाऊं। तो ये देखिए फ्रेंड, ये आपको सिंपल एक आ, पानी में जो है एक लीटर या हाफ़ लीटर मैंने लिया है। ये हाफ़ लीटर वाटर में मैंने एक टेबल स्पून जो है कॉफ़ी पाउडर इसमें डाल दिया है। और आपको कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, कॉफ़ी पाउडर में वो सभी पोषक तत्व होते हैं जो जेड प्लांट के लिए आवश्यक होते हैं। तो बस इनको आपको थोड़ा थोड़ा, क्योंकि ये बहुत छोटा सा पॉट है तो इसमें आपको थोड़ा सा हर पॉट में एक एम एल से दो एम एल आपको ये लिक्विड fertilizer आपको दे देना है। तो आप देखेंगे कि आपके प्लांट की जो लीव्स हैं वो एकदम हरी हो जाएंगी। ये प्लांट ऐसा प्लांट है फ्रेंड, इसमें आप जो चार दिन के अंदर भी अगर आप समर में इसमें वाटरिंग करेंगे तो भी ये प्लांट इजीली सर्वाइव कर जाता है, चाहे इंडोर हो चाहे आउटडोर हो। अगर ये आउटडोर है तो आपको कम से कम फिर तो समर में दो से तीन दिन के अंदर एक दिन वाटरिंग आपको इसको करना ज़रूरी है। और अगर ये इंडोर है तो आपका चार से पाँच दिन आराम से चल जाता है। तो सबसे अच्छी बात इस प्लांट की ये है कि ये बहुत कम केयर में भी ग्रो हो जाता है। और दूसरा जो है, इससे आप किसी भी प्रकार की आकृति बना सकते हैं, किसी भी प्रकार की टोपियारी बना सकते हैं। और बहुत देखिए ये मेरा एक सेरेमिक पॉट में, छोटे सेरेमिक पॉट में ये लग रहा है। तो इसको मैं सोच रही हूँ कि राउंड सा मैं बॉल का इसको शेप दूँ। और देखिए इस तरीके से मैंने इसकी कटिंग कर दी और मुझे कुछ कुछ ये बॉल का शेप मिल भी रहा है क्योंकि टाइम टू टाइम मैं इसकी कटिंग करती रहती हूँ। क्या आपको सही इसकी नज़र आ रही है बॉल का सा शेप, तो आप भी मुझे बताइएगा। तो बहुत इजीली जो है आप इसको किसी भी शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं, जो आपके मनचाही शेप हो उसमें आप इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। दूसरा अगर हम बात करेंगे तो इसके प्रोपगेशन की, इसकी प्रोपगेशन बहुत इजीली हो जाती है। इतनी छोटी छोटी सी जो ये कटिंग नीचे गिर रही है, एक सिंगल लीफ से भी ये ग्रो हो जाता है। और आप देख सकते हैं इस बगल वाले पॉट में यहाँ पर मेरे पास ये सारी कटिंग है इसकी लगी हुई। तो ये मैंने ऐसी ही जब मैंने इनकी ट्रूनिंग करी थी तो फिर मैंने उसके जो पार्ट्स बच जाते हैं वो सारे मैंने इस ट्रे में डाल दिए थे और आज उनमें बहुत अच्छे से रूट डेवलप हो गई है और मुझे बहुत अच्छे से जो है कटिंग मिल गई है। तो यहाँ पर अगर मुझे इसे घना बनाना है तो जहाँ से मुझे लग रहा है कि ये बहुत अच्छे से नहीं ग्रो हो पा रहा है वहाँ पर मैं इसको रख सकती हूँ आराम से, क्योंकि इसमें रूट बनी हुई है तो ये ईजीली ग्रो हो जाएगा। तो इस तरीके से देखिए आप कितना अच्छा सा मेरा ये प्लांट लग रहा है। और अब इसकी बारी है, इसमें भी एक जगह में मुझे थोड़ा सा जो है इसमें दिख रहा है, तो इसमें मुझे क्या करना है, इसमें मुझे एक बॉल के ऊपर एक बॉल का मुझे शेप देना है। तो ऐसा ऐसा मैंने सोचा है, तो इसलिए मैं नीचे नीचे से कट कर रही हूँ और जो बीच के मेरे दो तीन ब्रांचेज हैं उनको मैं बढ़ने दे रही हूँ। तो इस तरीके से ये एक अलग शेप बन जाएगा। और ये जो छोटी सी कटिंग भी बच गई है ना, ये देखिए आप, छोटा सा पार्ट भी इसका निकल गया है। इन सबको मैं इस ट्रे में डाल दूँगी ताकि मुझे आगे के लिए ढेर सारी कटिंग मिल जाए।
तो इस तरीके से आप भी इसको एक से अनेक बना सकते हैं और अपने गार्डन में एक छोटा सा पार्ट भी कहीं से अगर आपको कटिंग का मिलता है तो आप उसे ढेरों अपने गार्डन में बना सकते हैं। बशर्ते आपको उसकी थोड़ा सा केयर करनी पड़ेगी, थोड़ा सा उस पर ध्यान देना पड़ेगा, तो आपके गार्डन में भी एक से अनेक बन जाएंगे। अब जो दूसरा fertilizer है वो है ये टी कंपोस्ट और टी का fertilizer. इसमें आप यूज की हुई टी लीव्स भी दे सकते हैं, फ्रेश टी लीव्स भी दे सकते हैं। मैंने इस समय फ्रेश टी लीफ दी है और इसको आपको घोल लेना, आप चाहें तो इसे एक दिन के लिए छोड़ दें और चाहे तो आप तुरंत तुरंत इसको अपने प्लांट में दें। टी लीफ में भरपूर मात्रा में एन के पी होता है, नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस, जो हमारे प्लांट के लिए बहुत आवश्यक तत्व होते हैं, पोषक तत्व होते हैं। तो इस तरीके से आप इसे अपने सभी प्लांट में दे दें। मैंने तुरंत ही दे दिया क्योंकि समर सीजन है तो वाटर तो चाहिए होता है प्लांट को। तो बस आज के लिए इतना ही फ्रेंड। होप सो आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अगर वीडियो बहुत अच्छे लगे तो आगे तक भी ज़रूर शेयर करें फ्रेंड, ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस दूसरों को भी देखने को मिले। और अगर अभी तक आपने बेल के आइकन को प्रेस नहीं किया है तो बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और सबसे पहले आपको मिले। तो जब तक कोई दूसरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर के आती हूँ तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।